हमारा शैतान पर अधिकार होता है और वो हमसे जीत नहीं सकता जब तक हम स्थेर रहते हैं मैं बताना चाहती हूँ कि मैं आपके सामने ऐसे संदेश का प्रचान नहीं कर सकती जो समस्याओं को आप से दूर रखेगा किसी के पास ऐसा संदेश नहीं होता येशु नहीं कहा जगत में तुम्हें कश्ट होगे ये उसका हिस्सा है, मापकी जिगा पर ये उसका हिस्सा है आप अपने विश्वास का इस्तमाल नहीं कर सकते आप कभी इसका विश्वास नहीं कर सकते कि आप हर समस्या को अपने से दूर रखें आपका विश्वास आपको समस्याओं से बचाने के लिए नहीं बलकि आपकी मदद के लिए है, ताकि आप उन्हें सहन कर लें ये सत्य है, यदि आपके वल अच्छी परिस्तितियों में प्रसन न रह सकते हैं तब आप शाद विश्वास का मतलब नहीं जानते, आपको बुरी परिस्तितियों में भी प्रसन रहना है यदि आप केवल अच्छे दिनों में परमेश्वर की स्तूती कर सकते हैं, तब आपको एक समस्या है, आपको बुरे दिनों में भी उनकी स्तूती करनी चाहिए, यदि आप असल में कभी जंगल में परमेश्वर की स्तूती नहीं करेंगे, तो आप कभी वादे के देश में भी मैं कांत मैं तब केवल आप और परमेशवर होते हैं हम गिर्जे में नहीं जी सकते हम बाबल स्टड़ी में नहीं जी सकते हम आराधना और स्टोति की सभाओं में नहीं जी सकते ऐसे मौक्य आते हैं जब हम सभी को अपनी समस्याओं का सामना करना पड़ता Rataj और उन्हें करना पड़ता है मूसा ने लोगों से कहा सबसे पहले आपको समझना होगा लोग कैसी परिस्तिती में थे जब आप इसकी कदर कर सकेंगे उनके सामने लाल समुद्र था और पीछे मिंस्री सेना थी मेरे विचार से उनके स्तिती ऐसी थी मानों आस्मान से टपक कर खजूर पर अटक गए होंगे वे वर्षों तक गुलाम रहे थे उनके पास उनका महान बचाने वाला मूसा आया उन्होंने बचाव का संदेश सुना था पर शत्रू उनने उनका पीछा किया उनके सामने लाल सम समुद्र था यह स्पष्ट था कि परमिश्वर उनके लिए आसान नहीं बना रहे थे वह उन्हें अपनी शक्ति दिखाना चाहते थे उनके लिए लाल समुद्र के भाग करके बहुत बाहर आपकी जीवन में आने वाली को समस्याओं को परमिश्वर केवल इसलिए आने देत ताकि वे आपको अपनी शक्ति दिखा सके आपको बचा कर इस तरह से आपका विश्वास बढ़ता है और मस्बूत होता है जब आप परमिश्वर की प्रतिक शाक करते हैं और आप इन्हें इश्वर यह काम कहते हैं आमीन आप इसकी शिरुआ छोटी-छोटी चीजों से कर स रखते हैं धीरे-धीरे आप ही तुमारे लिए लड़ेगा इसलिए तुम क्या अपनी शान्ति बनाए रखो और चुपचाप रहो सुहर योध में आपका यही काम होता है वही परमिश्वर के रण नीती है चाहे जो भी हो आप अपनी शान्ति बनाए रखिए आराम बनाए रखिए वे करते रहिए जो आप करना जानते हैं इफ इस उचे के अनुसार वे सब करके जो संकट में जरूरी हो अपनी स्थान पर अचल खड़े रहो यदि ऐसा कुछ है जो आप कर सकते हो तो बेशक कीजी परनतों जब आप भली भाती जानते हो कि आप कुछ नहीं कर सकते हैं तब आपके लिए शांती बनाए रखना आराम से रहना और कहते रहना कि परमिश्वर मेरे लिए लड़ रहे हैं जब भी शैतान आप से कहे कुछ नहीं हो रहा है आपका ये तू जूटा है परमिश्वर मेरे लड़ेंगे परमिश्वर मेरे लड़ेंगे जब भी शैतान आप से कहे कुछ नह और वचन पंद्रा और वो कहने लगा है सब यहूदियों है यरुशलेम में रहने वालों है राजा यहोशापा तुम सब ध्यान दो यहुवा तुम से यहुँ कहता है अवे भी बड़े युद में थे हमारी ही तरह अच्छा ठीक है सब यहू दू है यहू शा, यहू शापा, तुम लिए दियाद कए किमि Ce यह चकित करता नहीं, यह पहली बाद है जो परमिष्वर हमआं, हमेशा कहते डरो मत.. और ध्यान दीजिए इसका यह कतलब नहीं की.. डर महसूस मत कीजे, डर का मतलब होता है, दूर भाग जाना, इसलिए जब भी परमिश्वर कहते हैं डरो मत, वे उन भावनों की बात नहीं करते जो आपको होती हैं, वे बात कर रहे हैं, उस काम की जो हम सामानिया करते हैं, जब हम डरते हैं, यदि लोग किसी चीज से डरते ह तो उससे पीछे हटना आरम कर देते हैं, पर वे कहते हैं, नहीं या चल खड़े रहो, डरो मत आगे बढ़ते रहो, तो ये डर के बारे में मैं थोड़ा अलग सा संदेश दूँगी, हे सब यहूदियों है, यरुशलम के रहने वालों है, राजा यहूशापा, तुम सब ध्यान दो यहूवा, तुम से यूं कहता है, तुम इस भीड में डरो मत, और तुम्हारा मन कच्चा न हो, क्योंकि युद्ध तुम्हारा नहीं, परमेश्वर का है, वाह, युद्ध तु आनन्द ले सकते हैं, बहुत से लोग सोचते हैं कि उन्हें कोई समस्या होता, अब अपना कर्तविया होता है, कि समस्या है क्या हल होने की, रहा देखें, नहीं परमेश्वर स्वर्ग में बैठ कर अपने शत्रों पर हसते हैं, क्योंकि उन्होंने पहले ही देखा होता है, अ और यरुएल नाम जंगल में समलने वाले के सीरे पर तुम्हें मिलेंगे, इस लड़ाई में तुम्हें लड़ना न होगा, हे यहुद और हे यरुशलेम ठहरे रहना, और खड़े होकर यहुवा की ओर से अपना बचाव देखना मत डरो और तुम्हारा मन कच्चा न हो, डरो म कल उनका सामना करने को चलना और यहुवा तुम्हारे साथ रहेगा, पूरा समय वे यही कह रहे है, अपनी शांती बनाए रखो, अपनी शांती बनाए रखो, यह तुम्हारा युद नहीं है, मेरा युद है, तब यश्योपात भूमी की ओर मू करके जुका, तो उसकी सी थी प्रार्थना वाली मुद्रा परमिश्वर मैं तुम पर विश्वास कर रहा हूं मैं तुम पर निर्भर हूं परमिश्वर मुझे तुम्हारा सहारा है मैं अपने शरीद वारा कुछ नहीं करूँगा मैं अपना आनन त्यागने वाला नहीं हूं परमिश्वर मुझे वि प्रजा के साथ सम्मति करके कितनों को ठहराया कि वे पवित्रता में शुभा यमान होकर यहुआ के गीत गायें चानते हो युद में होने पर आपको अपने परिवार को ये कहना चाहिए कि मैं अंदर प्रार्त ना करने जा रहा हूँ और मैं चाहता हूँ कि आप सब गायें और वे हतियार बंदों के आगे ये करते हुए का युद के बीच में वे ये नहीं कर रहेते हैं परमिश्वार हम क्या करेंगे मैं नहीं जानता में क्या करना चाहिए मैं नहीं जानता क्या करूँ आगे क्या होता है जिस समय वे गाकर स्कूति करने लगे उसी समय ये हुआ देखे जब हम वो करते हैं जो हमें करना चाहिए वे नहीं जो हमें नहीं करना चाहिए प्रभु काम कर लगते हैं यहोवाने अमोनियों, मुआबियों और सेईर के पाहडी देश के लोगों पर जो यहुदा के विरुदा रहे थे, गातों को बैठा दिया और वे मारे गए वे सब बहुत उलच गए, शत्रु बहुत उलच गए, शैतान बहुत उलच जाता है जब वो आप पर अपना सबसे ब मैं ऐसे स्थिती में पहुँची हूँ जा मैं कहती हूँ, अपने को था काले, मैंने सब अनुभाव किया है, कई बार मैं सोचती हूँ, शैतान आखिरकार कैसे यह समझेगा कि मैं हिमत नहीं हारूँगी, उसे अभी तक यह समझ नहीं आया है, मैं अन्तिम बचन को देखना चाहती हूँ, जो है यह अन्ना 1427, यह कम से कम इस संदर्ब में अन्तिम है, ये शुके स्वर्ग जाने से पहले, उन्होंने वो सब किया जो वे कर सकते थे, वे चीए थे, उन्होंने सिखाया था, वे मरे थे, वे दो बारा जिवीत हुए थे, वे स्वर्ग जाने के लिए तयार थे और एक विरासत छोड़ने वाले थे, ध्यान दीजी, मैं तुम्हें शांती दिये जाता हूँ, अपनी शांती तुम्हें ही देता हूँ, जैसे संसार देता है, मैं तुम्हें नहीं देता, तुम्हारा मन न घबराए और न डरे, इसके बाद में हमारे लिए निर्देश है, तुम्हारा मन न घबराए और न डरे, अपने कोस्तिर, उत्तेजित, परेशान, भैबीत काये और अचिंतित होने न दे, आपको उससे बहतर वहवार करना चाहिए, ये शु कह रहे हैं, द क्या तुम अपनी भावनाओं को शाशन करने देने वाले हो, क्या तुम उस आत्म साइयम को इस्तमाल करने वाले हो, पवित्रा आत्मा की प्रेण और अगुवाई से, क्या तुम उन्हें तुम्हें शक्तिशाली बनाने देने वाले हो, ताकि तुम शान्त रह सको, ताकि व विश्वास कर सको कि परमिश्व का नियंद्रण है और ऐसा वेवार कर सको जैसे तुम सच मुझ उस पर विश्वास करते हो आप सब कहिए मुझ में शान्ती है पत्रस की ओर लोटते हैं मती 26 वचन 51 की ओर चलते हैं पत्रस हमीश डावा डोल होता रहता था वे होता था एक पल एक आतिक महार थी और दूसरे पल वे समस्याओं से ग्रस्त होता पर वे ठीक है मेरे विश्वास से हम सभी आरम में वैसे होता है मैं वभी वैसी हूँ ये कोई बुराई वाली बात नहीं यदि आप आज सवस्था में है मैं आपको केवल ये समझाने की कोशिश कर रही मैं और नहीं आप रात और रात इसे बदल सकते हैं आपको तरक्य करना आरम करना चाहिए यदि आप में अपसे एक वर्ष में सुधार आएगा तो वे बढ़िया है उसमें शायद दस वर्ष लंगे मुझे परवा नहीं कि उसमें कितना समय लगता है यदि आप अंद में स् इसका मुँ हमेशाँ चलता रहता था उसने सच मुझ कुछ मुर्खता के काम की फिर भी वे बदल गया मदिच्छब़ीस इक्यावन और देखो येशु के साथियों में से एक ने ये गत्समनी के बगीची में था हाथ बढ़ा कर अपनी तलवार खींच लिए और महायाजे के दास पर चला कर उसका कान उड़ा दिया ये पत्रस ही था पूर्णता भावनात्मक पूर्णता भाव कर ली थी उसने उनके पसीन इसे लहु की बूंदे टप की थी उन्होंने उसक्ष्ट को मांसिक और भावनात्मक तरीके से सहा था वे भागने वाले नहीं थी वे परमिश्वर कीच्छापुरी कने वाले थे तभी वहाँ यहूदा आया उसने येशु को यहूदा का चुम् मैं ये सहन करने वाला नहीं हूँ नहीं मैं पत्रस को जानती हूँ क्यों कि मैं भी वैसी हूँ पर मैं बदली हूँ हललुया मैं पहले से बहुत बदल गई हूँ अब भी इन वचनों को देखते रही है तब येशु ने उससे कहा अपनी तलवार काट ही में रख लेकियों कि जो तलवार चलाते हैं वे सब तलवार से नाश के जाएंगे इसका अगला हिस्सा मुझे प्यारा है क्या तू नहीं समझता कि मैं अपने पिता से विंती कर सकता हूँ और वे स्वर्गदूतों की बहरा पल्टन 80,000 से अधिक मेरे पास अभी उपस्तित कर देगा पत्रस क्या तुम्हें सच मुझ लगता है कि मैं चाहता हूँ कि तुम्हें उस व्यक्ति का कान काटो यदि मुझे ये सहन नहीं करना होता तो मुझे केवला सी हजार सवर्गदूतों को मंगवाने के अवश्यक्ता थी जीनों ने चुट की बजाते ही मुझे बचा लेना था ध्यान देना परन्तु पवित्र शास्त्र की वे बाते की ऐसा ही होना अवश्य क्यों कर पूरी होंगी ये शू ये समझाने की कोशिश कर रहे थे पत्रस मुझे ये करना ही है वे बगीचे में पहले ही वे सब कह चुके थे मैं ये नहीं करना चाहता यदि आप मुझे बचाना चाहते हैं तो बचाए परन्तु आपकी इच्छा पूरी होगी मेरी नहीं यदि आप ये प्याला मुझे से दूर नहीं कर सकते तो मैं ये प्याला पीऊंगा जानतु कई बार परमिश्वर की इच्छा तक पहुँचने के लिए मैं प्रार्तना में संगर्श करना पड़ता है मैं ये नहीं कह रही कि वे काम करने आसान है जो आप नहीं करना चाहते पर आप कर सकते हैं मैं ये नहीं कह रही कि उनका मुझ बन रखना आसान होता है जब आप किसी का अपमान करना चाहे मैं ये नहीं कह रही कि अपनी शांती बनाए रखना आसान होता है मैं ये नहीं कह रहे कि इन में इसे कुछ भी आसान है बलकि ये किया जा सकता है और जिस तरह से येशु ने गच सम्नी के बगीच में संगर्ष किया ताकि उनके द्वारा परमेश्वर की इच्छा पूरी हो सके हमें संगर्ष करने की आवश्य रखता है इन भावनाओं और घ पूरा कर सकोूं। जैसे मैंने पहले कहा, क्रोध की भावना सबसे खतरनाक नकरात्मक भावनाओं में से एक है। मुसा एक क्रोध हीत मनुश्य था, उसे परमिश्वर से प्रेम था, पर उसमें बहुत क्रोध था, जिसके साथ वे निप्ता नहीं। आप चाहें परमिश्वर से कितना भी प्रेम करते हूं, यदि ये आप में क्रोध है, तो कहना बंद करें कि वे आपको विरासत में मिला है। कुछ लोगों में सच मुझ ग्रोध होता है और उन्हें ये नहीं पता होता कि वे क्यों क्रोधित होते हैं इसलिए आपको ये पता लगाने क्या वश्रक्ता है आप शायद इसलिए क्रोधित है क्योंकि आपको अतीत में कुछ उल्जी समस्याएं होनी जिन्दा दफनाएं गई भयानक भावनाएं कभी नहीं मरती वे अंदर रहती हैं और आपको निगलती रहती है आज बहुत से लोगों का वहवारा संतुलित होता है क्योंकि उनमें ऐसा कुछ दफन किया गया होता है जिसे वे कभी भी निप्टे नहीं होते मुझे बहुत सी बादों के साथ नेमटना पड़ा था मेरे पिता 15 वर्षों तक मेरा योन शोष्न करते रहे मिरी मां नहीं जानती थी कि मेरी मदद कैसे करें सो उन्होंने नहीं की जैसे कुछ नहीं हो रहा था उन्होंने ऐसी किया और सब के साथ उन्हें भी ठेस लगी, मुझे बहुत समस्याएं थी, सच मुझे बहुत समस्याएं थी मैं अपने को समझ नहीं पाती थी, मुझे समझ नहीं आती थी, कि मैं वैसा विवार क्यूं कर रही थी, जैसा करती थी, मैं नहीं जानती थी, लोग ऐसा क्यूं कर रहे थे मुझे सच मुझ समझ नहीं आता था परने तो परमिश्वर हमें सिखाता है यदि हम उने सिखाने दे यदि आप इतना कहना भी आरम करें परमिश्वर मैं हर वक्त क्रोधित महसुस करता हूँ मेरी छोटी बेटी की तरह जिसे क्रोध की समस्या थी और वे दूसरों लोगों से क्रोधित नहीं रहती थी बलकि वे लगातर अपने से क्रोधित रहती थी वे उस तरह से काम न करती जैसे वो करना चौती थी सबसे मेहत्वपूर्ण बात यह है कि उसे आखिर कार इस बात का सामना करना पड़ा कि वे अपने कारियों से अपना मुल्य अपराप्त करती थी यदि वो यहाँ होती थे खुद बताते उसने मुझे ये बताने की अनुमती दिया यदि इसे किसी की मदद हो सकती हो हमारा पूरा परिवार लगबग पैस आई था हमारी समस्याएं चमतकार करती है आमीन मैंने अपनी समस्याओं का अपना संदेश बनाने का नेड़ नहीं लिया है वे शायद आपका चमतकार बन जाए आपको इन बातों को दबाकर नहीं रखना चाहिए इसलिए ग्रोधीत लोग जानने कि उनके क्रोध की एक जड़ होती है और मुझे पूरी तरह पता है कि मूसा के क्रोध की जड़ क्या थी पर मैं ये जानती हूं कि वे कभी उससे निप्ता नहीं जब मुसा उपर दस आग्याय लेने गया और लोटकर अपने पर उसने लोगों को सोने के बचडे की आराधना करते देखा वे बहुत भावुख हुआ और उसने उन आग्यायों को धर्ती पर फेग दिया जिने परमिश्वने अपनी उंगली से वे इतने भावावेश में आया कि उसने ये भी नहीं सोचा कि वे क्या कर रहा था उसे वे प्राप करने में 40 दिन लगे थे और अप कुछ लोगों के दुर वहवार के करण उसे दुबारा जाकर 40 दिन गुजारने थे फिर से वही सब करनी में हम कितनी बार अपनी समस्याओं को बत्तर बनाते हैं उसके बारे में क्रोधी थोकर जो हो रहा होता है हम उसे पहले से कहीं बत्तर बना देते हैं ठीक यदि हम अपनी शांती बनाये रखते हैं तो परमिश्वर हमें जवाब देते हैं, हमारी अगवाई और मार्ग दर्शन करते हैं उसके अलावा एक ऐसा मोका था, जब मुसा इजराइलियों के साथ जंगल मे था और वे प्यासे होने के कारण पानी मंग रहे थे उन्होंने बद मिजाजी से शिकायते करना और मुसा पर दोश लगाना आरम किया मैं नहीं जानती मुसा ने 40 वर्शों तक उन्हें कैसे सेहन के मैं सच मुछ नहीं जानती मैंने एक दिन भी सेहन नहीं करना था, मैंने कहना तद देखो मैं महल को छोड़ कर आई, ताकि तुम लोगों को यहां से निकाल सकूँ मैं अब कम से कम अच्छा रुख देखना चाहूंगी पर उन लोगों की शिकायते बंद नहीं हुई, हमें पानी चाहिए, हमें पानी चाहिए यह सुमूसा परमिश्वर के पास गया, उन्हें पानी चाहिए, यदि उन्हें पानी न मिला तो वो मुझे मा डालेंगे परमिश्वर ने मूसा से कहा, वे चटान देख रहे हो, अपनी लाठी ही लो, उससे चटान पर मारो क्रूस पर, तो उन्हें से जीवित पानी बहने लगा था, और जो कोई उस पानी में से पीता, उसे फिर कभी प्यास नहीं लगती, अब, बाद में, कुछ महीनों के बाद में मैं नहीं जानते कितने समय बात, वही बात फिर से हुई, वे एक दूसरी चटान के पास थे, और और वे प्यासे थे, और बदमिजाजी से बुद्बुदा और शिकायदे कर रहे थे, ता मुसा क्रोधीत हुआ, और क्रोधीत होने पर हम भावोख होते हैं, उसने प्रार्थना कि उन्हें पानी चाहिए, मैं आप क्या करूँ, तब परमिश्वने कहा थे, आन दीजे कि दो बार मारा, इसका सह संबंद इस से है कि हम मसी को दो बारा क्रूज पर नहीं चड़ा सकते, उन्हें पहले क्रूज पर चड़ाया गया है, हम अब जो चाहते हैं वो पास सकते हैं प्रार्थना करके, उसे एक सामने बुला कर, उसे आने को कहकर, उन्होंने कहा तुम अब चट्टान से कहो कि वो पानी दे, उसने उसकी बज़ाय दो बार मारा परमिश्वने कहा, क्योंकि तुमने मुझ पर विश्वास करके वो नहीं किया, जो मैंने करने को कहा है, क्योंकि तुम में मेरा सम्मान नहीं है, इस्राहिलियों के सामने, तुम वादे के देश में उनक मैं आपको बताना चाहती हूँ कि मेरी परमेश्वर से इसके बार में थोड़ी बात चीत हुई है, मैंने कहा, प्रभू, ये तो आप जानते हैं कि मार्क दर्शन परी पूर्ण नहीं हो सकते, ये सुनी जो परमेश्वर ने मुझे कहा, जिने अधिक दिया जाता है उनसे अध मिला था, उन लोगों को बाहर लाने का, मिसर में गुलामी से, जंगल के द्वारा, वे अपनी लाठी लेकर गए थे, जिसके द्वारा परमेश्वर ने कई शक्तिशालिया विश्वस नहीं है, चमतकार किये, जब उसने उस से लाल समुद्र को छुआ, उसके भाग होगे, मुसरा को कई महान कारियों में से शामिल होने का मौका मिला था, मेरी बात याद रखिए, जब परमेश्वर आपको महान चीज़े बताये, दिखाये, और वे आपसे महान बते करें, और वे आपको महान जान करी दे, और वे आपको इस्तेमाल करें, और आपके परिवार के ल जाने से पहले नहीं जानते थे इसलिए अब आप पर पहले से अधिक जिम्मेदारी अपनी भावनाओं को नियंद्रित करने की क्योंकि अब ये बात निश्चीत है कि आपको अधिक ग्यान है आपको शायद वे सब अच्छा न लगे जो मैं कहूं पर यहां से जाने पर आपक उलजन नहीं होगी मैं कह रही हूं कि हमें अपनी भावनाओं पर नियंद्रन करना चाहिए और उन्हें अपने पर नियंद्रन नहीं करने देना चाहिए कम से कम तब जब आप आपक होकर आविश में आ चाहें तो समझने कि वे पाप है उनकी और ध्यान न देकर ऐसा वैवार न करें मानों वो करना ठीक है क्योंके आप बहुत क्रोधित सबहाओ के हैं मैं हर जगेकर लोगों से कह रही हूं अपनी भावनाओं को नियंत्रीत करें उन्हें अपने पर नियंत्रीत न करने दें हमें स्थेर बनना है आमीन ठीक है मेरे बचनों की एक सूची है जिने हम एक के बाद एक परदे पर लगाने वाले हैं उसके बाद हम समापती करेंगे मैं चाहती हूँ कि आप स्वयम ये देखी क्रोज से परहरे और जल जला हट को छोड़ दे मत कुट उससे बुराई ही निकलेगी जब भी आप अपनी भावनों को नियंतरीत नहीं करेंगे आप मुश्किल में पढ़ेंगे जो विलम से क्रोध करने वाला है वे बड़ा समझ वाला है परन्तों जो अधीर है वे मूड़ता की बढ़ती करता है विलम से क्रोध करना वीरता से और अपने मन को वश्मे करना नगर के जीत लेने इसे उत्तम है जो मनुश्य बुद्धी से चलता है वे विलम से क्रोध करता है और अपराद को भुलाना उसको सोहाता है क्रोधी मनुश्य को मित्रा नहोना औओ औओ और जट क्रोध करने वाले के संग न चलना क्रोध करने वाला मनुश्य जगडा मचाता है और अत्यंद क्रोध करने वाला प्राधी भी होता है क्रोध तो करो पर पाप मत करो सूर्य अस्ता होने तक तुम्हारा क्रोध आवेश उनमाद और रोश न रहे क्रिपया ध्यान दें की परमिश्वन्नी ये नहीं कहा कि क्रोध मत करो क्रोध एक भावना होती है यदि कोई आपको नाराज करे ठेस पहुंचाए या आपके किसी प्रिया जन के साथ कुछ गलत करे तब आपको क्रोध महसूस होता है वैसे ही जैसे मैं अपनी कोई प्रिया चीज खो जाने पर आपनी राशन महसूस करते हैं यदि कोई प्रिया जन मरे तो आपको शोक होता है या संभव है कि हम जीवन में कुछ महसूस ना करें कुछ महसूस नहीं करने को नहीं कह रही पर यह आवशक है कि हम अच्छी भावनों का आनन लें, बुरी वार्यों पन्य अंत्रन करना सीखें, क्योंकि ऐसा न करने पर हम शत्रु के लिए एक द्वार खोलते हैं, जो हम खोलना नहीं चाहते हैं। पर के हमले का शिकार हो सकता है, यह चकित करता है कि हमारे जीवन कितने बहतर होते हैं। आप वे कर सकते हैं जोब करना चाहते हैं और आपको अपनी भावनाओं का अनुसरान करने की आवश्यक्ता नहीं है इससे सच मुझ आपकी मदद होगी परमीश्वन ने आपके लिए अद्बुच जीवन की योजना बनाई है ये शुमरिता कि आपको जीवन और आनंद मिले और इतना बहुतायत में कि बाहर छलकने लगे और ऐसा केवल एक तरीकी से होगा यदि आप उनके वच्चन का अधेयन लगातार करेंगे तो आपका दिन बढ़िया भीते हमें आपसे प्रेम है प्रभु की स्तुति हो को संभव बनाया मिलकर हम भूकों को खिला रहे हैं गरीबों को पहना रहे हैं और कई देशों में सुसमाचार पहुंचा रहे हैं रिप्या हमसे संभर करें या विजिट करें जे एमेम इंडिया.org पर आज ही अपनी प्रात्रा के अनुरोद बताने के लिए हमारे साधरों क संसे में बारे में और जानकारी और जोइसकी सभाउं का isch जानने के लिए और हमारे सहयोगी बन जाएं दुनिया भर में मसेख प्रेंद के लिए हैं ये कारेकरम जॉइस मायर मिनिस्ट्री के मित्रों और पार्टनर्स द्वरा प्रयूजित है